हम आपको बताएंगे अगर आप अबरोड जाते हैं तो कौन सी कंट्री सबसे ददा चीप हैं जहांपे आप इजी लिए अपना MBBS कर सकते हैं असलाम लेकुम, I am Noor from 12 Consultants, उमीद है आप सब खेरिये से होंगे आज की इस वीडियो में हम उन स्टूरेंट्स के लिए MBBS से रिलेटिड चीपेस्ट कंट्री को डिसकस करेंगे जो अबरोड जाके MBBS करना चाहते हैं आज हम आपको बताएंगे अगर आप अबरोड जाते हैं तो कौन सी कंट्री सबसे ददा चीप हैं जहांपे आप इजी लिए अपना MBBS कर सकते हैं इन में कुछ कंट्री जा जाती हैं जिन के बारे में हम आप से आज बात करेंगे नumber फाइस प्रे इटली इटली बहुत सारे स्टूरेंट्स के लिए डीम देस्टिनेशन होती है बहुत साई स्टूरेंट्स चाहते हैं कि हम इटली जाए और वहां जाकर अपनी स्टूडी करें especially MBBS के लिए बहुत से स्टूरेंट्स इटली में जाना चाहते हैं क्यूंकि वहां के इटली में जो MBBS होते हैं इसमें at least apply करने के लिए आपके 60% marks FSE में होना लाजमी हैं अगर 60% marks हैं तो ही आप apply कर सकते हैं और अगर आप आई मैट क्लियर कर लेते हैं तो आपको बहुत साइज स्कॉलरशिप्स भी मिल जाती हैं इटली में MBBS तकरीबन 6 years का होते हैं और यहां पर अगर फीस की बात करें scholarship नहीं मिलती तो जो normal fees होती है वो 1000 से 2000 euros के दर्मयान होती है और otherwise इसके इलावा इटली में बहुत साइज स्कॉलरशिप्स होती हैं जो आप easily वहां पर जाके ले सकते हैं जिसमें need-based scholarships होती है, merit-based होती है, different scholarships होती हैं जिसमें और रेड़ी बहुत सारी वीडियो बनाई हैं जिने आप देख सकते हैं जिससे आपका अंदास्था होगा कि कितने scholarships available हैं इसके इलावा इटली में September Intakes होते हैं और कुछ अच्छी universities के name भी मैं आपको बता देती हूं अगर आप medical के लिए इटली जाने का सोच रहे हैं तो आप जिन universities में जा सकते हैं वो है University of Pisa, University of Turin, University of Milan, University of Bologna अब इसके बाद number phone पे है बुल्गारिया, बुल्गारिया भी medical के students के लिए बहुत अच्छी destination है बुल्गारिया में apply करने के लिए आपके 55% marks FAC में लाजमी हैं आप फिर ही apply कर सकते हैं यहां पे भी fees बाकी योरप के निसबत काफी affordable है यहां पे फिर की जो रेशो है वो तकरीबन 7500 से 9000 डॉलर पर यह तक होती है यहां पे MBBS 6 years का होता है और बुल्गारिया में admission के लिए आपको IELTS करने की जरूरत भी नहीं है और कोई entrance exam भी नहीं होता जबके October intakes होते हैं बुल्गारिया में और जो कुछ universities हैं जिनमें आप ले सकते हैं अच्छी universities और affordable universities उनमें आ जाती हैं Sophia Medical University, Warna Medical University, Pleven Medical University अब इसके बाद नंबर 3 पे है जॉर्जिया जॉर्जिया में भी admission apply करने के लिए अगर आपके 55% marks हैं तो आप apply कर सकते हैं यहां पे fees की ratio जो है वो तक्रीबन 5000 से 8000 डॉलर पर year के दर्मयान होती है 6 years का MD होता है यहां पर और यहां पे भी आपको किसी भी किसम के entrance exam या IELTS की जरूरत नहीं है आप अपना admission apply कर सकते हैं यहां पे जो अच्छी universities हैं जिनमें आप apply कर सकते हैं इनमें आजाती है आल्टी यूनिवरस्टी डैविट तिविद्यानी medical university न्यू विजिन यूनिवरस्टी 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 ऑफ जॉर्जिया यह कुछ अच्छी universities हैं जिसमें आप जब search करेंगे medical के ल आजमी है 70% से below marks पे आप यहां पे admission apply नहीं कर सकते हैं और जो आपकी fees है वो तकरीबन 5000 से 6000 यूरो पर year तक होती है और यहां पे भी आपके जो MBBS है या MD कहलें 6 years का होते हैं और यहां पे भी आपको किसी भी किसम के टेस्ट की दुरूरत नहीं है इंटर्स एक्जाम के बग अप्लाय करेंगे तो यह आपके लिए काफी beneficial रहेगा अब जो number one पे जो बहुत ही ज्यादा affordable है वो country पोलेंड पोलेंड में अगर आपने apply करना है तो आपके 60% marks होने चाहिए FAC में आप इजी लिए apply कर सकते हैं अब पोलेंड के अगर बात की जायना तो कुछ universities हैं बहुत expensive है अगर overall average वहां पर fees देखी जाए तो बहुत expensive है तकरीबन 9000 से 15000 डॉलर पर यह तक यहां पर fees होती है लेकिन हमारे पर हमारे पर एक private university है जो बहुत ज्यादा affordable है जिसकी fees 6000 euros per year है आप इससे अंदादा लगा सकते हैं के पॉलेंड के दूसरी universities में fees कितनी ज्याद है और इसकी fees just 6000 euros per year है जो बहुत ही ज्यादा affordable है अब कुछ universities हैं जिन में आप apply कर सकते हैं पॉलेंड की जो के affordable है जो मैंने आपको previously range बताई है 9000 to 15000 डॉलर उंस range में भी कुछ universities आती है और जो हमारी university वह बहुत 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 नहीं है और university साथ dual medical University Medical University of Sydney या ant national European University in universities में आप उने में पॉलेंड में अप्लाई कर सकते हैं इतनी भी आज के वीडियो में मैंने आपको country ब GM के बताई गये हैं इन मेंसे हमारे पस जो MBBS के लिए अविलेबल है वो सिर्फ पॉलेंड है अगर आप पॉलेंड में MBBS में आप अड्मिशन लेना चाहते हैं तो हमारे दियेगे नंबर्स पर कॉंटाइक कर सकते हैं और अपना अड्मिशन कन्फर्म कर सकते हैं ऐसी बहुत सारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अपना ख्याल रखिएगा अल्हाफेज